Good morning class third. How are you all? I hope you all are fine. So class ये आपका हिंदी का पीरियड है। अपनी हिंदी लैंग्वेज की बुक निकालिए, कनक व्याकरण। तो क्लास अपनी बुक खोलिए और पेज नंबर फोर पे आइए सभी। पेज नंबर फोर। तो जैसा कि आप सभी को पता है, पाठ एक हमारी भाषा हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम दूसरा पाठ शुरू करने जा रहे हैं, पाठ दो, जिसका नाम है वर्णमाला तथा मात्राएं। ओके, वर्णमाला तथा मात्राएं। हमारे मुंह से तरह तरह की आवाज़ें निकलती हैं। आप सभी को पता है हमारे मुंह से तरह तरह की आवाज़ें निकलती हैं। ये आवाज़ें ध्वनि कहलाती हैं। जो हमारे मुंह से आवाज़ें निकलती हैं वो क्या कहलाती हैं? ध्वनि कहलाती हैं। ये ध्वनियाँ जब किसी बात को बताने के लिए बोली या लिखी जाती हैं तब वर्ण कहलाती हैं। जब इन ध्वनियों को हम किसी बात को बताने के लिए बोलते हैं या फिर उन्हें लिखते हैं तब उन्हें हम क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। ओके, वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई है। ओके एवरीवन, वर्णों के दो प्रकार हैं। वर्णों के कितने प्रकार हैं? दो, स्वर और व्यंजन। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। हमारे मुंह से तरह तरह की आवाज़ें निकलती हैं। आप सभी को पता है ये आवाज़ें क्या कहलाती हैं? ध्वनि कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं ये आवाज़ें? ध्वनि कहलाती हैं। ये ध्वनियाँ जब किसी बात को बताने के लिए बोली या लिखी जाती हैं तब वर्ण कहलाती हैं। जब इन ध्वनियों को हम किसी बात को बताने के लिए बोलते या लिखते हैं तब वो क्या कहलाती हैं? वर्ण कहलाती हैं। ओके, वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण भाषा की कैसी इकाई है? सबसे छोटी इकाई है। ओके, वर्णों के दो प्रकार हैं। आप सभी को पता है, आपने सेकंड क्लास में भी पढ़ा है वर्णों के कितने प्रकार होते हैं? दो, स्वर और व्यंजन। वर्णमाला में आपने दो प्रकार पढ़े हैं ना वर्णों के, स्वर और व्यंजन। अब स्वर किसे कहते हैं? जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जा सकता है उन्हें क्या कहते हैं हम? स्वर। मतलब कि जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से, मतलब इनके उच्चारण के लिए हमें किसी और वर्णों की सहायता नहीं लेनी पड़ती, इसलिए इन्हें हम क्या कहते हैं? स्वर कहते हैं।
और व्यंजन दूसरा क्या होता है? वर्णों के दो प्रकार हैं, पहला स्वर और दूसरा व्यंजन। तो व्यंजन क्या होते हैं? जिनका उच्चारण स्वरों की सहायता से किया जाता है, वो क्या होते हैं? व्यंजन, ठीक है? इनके उच्चारण के लिए, इनको बोलने के लिए हमें, व्यंजनों को बोलने के लिए हमें स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, हेल्प लेनी पड़ती है। तो इसलिए इन्हें क्या बोलते हैं हम? व्यंजन बोलते हैं, ओके? सही क्रम में लिखे या बोले गए वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। जो सही क्रम से लिखे जाते हैं वर्ण, ठीक है, उसके समूह को हम या उन वर्णों को क्या कहते हैं हम? वर्णमाला कहते हैं। ओके एवरीवन, अब नेक्स्ट पेज पे आइए, page number five. Page number five पे आपको दिख रहा होगा ये सभी स्वर दिए गए हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग और अह। ये सभी क्या हैं? स्वर हैं। इनके उच्चारण के लिए हमें किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, ठीक है। लेकिन अभी जब हम आगे व्यंजन पढ़ेंगे तो हमें उनके उच्चारण के लिए स्वरों की सहायता की ज़रूरत पड़ती है। जब आप आगे शब्द पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि उच्चारण में, व्यंजनों के उच्चारण में हमें स्वरों की सहायता कैसे लेनी पड़ती है। स्वर व्यंजन कौन कौन से होते हैं? क, ख, ग, घ, अ, च, छ, ज, झ, आ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। और इन्हें हम संयुक्त व्यंजन बोलते हैं। संयुक्त व्यंजन क्या होता है ये आप अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, ओके। अक्ष, त्र, ज्ञ और श्र, ये चारों कौन से व्यंजन होते हैं? संयुक्त व्यंजन होते हैं, ओके। इसके बाद आता है अनुस्वार। अनुस्वार किसको बोलते हैं हम? अंक की बिंदी जो होती है ये, उसको हम अनुस्वार कहते हैं। अंक की बिंदी को क्या कहते हैं हम? अनुस्वार कहते हैं। आपको इसका नाम भी पता होना चाहिए। अभी तक आप क्या बोलते हैं कि अंक की बिंदी, लेकिन अंक की बिंदी का एक नाम है, क्या है? अनुस्वार। यह नाक की सहायता से बोला जाता है। अनुस्वार को किसकी सहायता से बोलते हैं हम? नाक की सहायता से। अगला है अनुनासिक, चंद्रबिंदु, जिसको आप बोलते हैं ना चंद्रबिंदु। चंद्रबिंदु को क्या कहते हैं हम? अनुनासिक कहते हैं। इसका उच्चारण मुंह और नाक दोनों से होता है। अनुस्वार का उच्चारण तो सिर्फ हम नाक की सहायता से करते हैं, लेकिन अनुनासिक का जो उच्चारण करते हैं हम, उसके लिए हमें मुंह और नाक दोनों की ज़रूरत होती है, ओके।
तो हमने क्या क्या पढ़े? स्वर, व्यंजन, संयुक्त व्यंजन, अनुस्वार और अनुनासिक। ओके? स्वर तथा मात्राएँ। प्रत्येक स्वर की अपनी एक मात्रा होती है। जितने भी स्वर होते हैं, उन सबकी क्या होती है? एक मात्रा होती है। आपने मात्राएँ पढ़ी हैं फ़र्स्ट क्लास में भी। आ की मात्रा नहीं होती, ठीक है? अ से अनार की कोई मात्रा नहीं होती। बड़े आ की कैसी मात्रा होती है? आ का डंडा होता है। छोटी ई की ये होती है, बड़ी ई की ऐसी मात्रा होती है, छोटे ऊ की ऐसी होती है, बड़े ऊ की ऐसी होती है, ओके? री री की भी एक मात्रा होती है जो हम नीचे लगाते हैं। आपने हमेशा देखा होगा हम व्यंजन के नीचे लगाते हैं री की मात्रा। ए की ऐसी मात्रा होती है जो हम व्यंजन के ऊपर लगाते हैं। ए की भी व्यंजन के ऊपर लगाते हैं। ओ की व्यंजन के बाद लगाएँगे और औ की भी व्यंजन के बाद लगाएँगे। और अनुस्वार को कहाँ लगाएँगे हम? व्यंजन के ऊपर। और अह बोलते हैं इसको, विसर्ग की मात्रा भी बोलते हैं। इसको हम व्यंजन के बाद ही लगाएँगे। ओके, तो आप सभी को समझ आ गया। अब पेज नंबर सिक्स पे आइए सभी। पेज नंबर सिक्स पे ये सभी स्वर दिए हैं और ये इनकी मात्रा, ठीक है। और ये मात्रा के साथ कैसे लिखेंगे हम, ये बताया गया है। अ की कोई मात्रा नहीं होती तो क के साथ हमने अ को लिखा तो क ही रहेगा, ठीक है। क के साथ अ को लिखा तो क ही रहेगा। दूसरा है आ, आ का डंडा ऐसा होता है। अब क के जब भी हम जब भी आपको कहीं हलंत लिखा दिखेगा, इसका मतलब उस व्यंजन के साथ अभी स्वर का प्रयोग नहीं किया गया है। जैसे कि अभी ये सिर्फ का लिखा है और का के नीचे हलंत लगा है, ठीक है। अगर आप इसको ना देखें तो अभी सिर्फ ये क्या है, व्यंजन है, ठीक है। अब इसके साथ हमने स्वर का प्रयोग भी किया आ, तो ये क्या बन गया, का। तो अब इस का के नीचे हम हलंत नहीं लगाएंगे। उसी तरह से छोटी ई, फिर उसकी मात्रा ऐसी होती है। यहाँ पे हमने का के नीचे क्या लगाया है, हलंत लगाया है, और फिर उसके बाद छोटी ई, तो छोटी ई की मात्रा लगाएंगे, छोटी ई नहीं लिखेंगे। तो का पे छोटी ई की मात्रा लगा दी तो की, और अब हलंत हट जाएगा। उसी तरह सब में यही चीज़ की गई है। क पहले हलंत है, बाद में बड़ी ई की मात्रा लगा दी तो हलंत हट जाएगा और ये क्या बन जाएगा, की। उसी तरह छोटे ऊ के साथ कु, उसी तरह बड़े ऊ के साथ कु, उसी तरह री के साथ क्री पढ़ेंगे। इसे क्या पढ़ेंगे, क्री। आगे आपको शब्द भी दिख रहा होगा, इसे क्या पढ़ेंगे, कृपा। क्या बन गया ये, कृपा।
अगला है क, हलंत है अभी, एक ही मात्रा लगा दी तो बन गया के और हलंत हट गया। फिर कै, फिर को, ओ की मात्रा लग गई तो को, फिर कऊ, औ की मात्रा लग गई तो कऊ, फिर कंग, अंक की अंक की बिंदी लग गई, अनुस्वार लग गया तो क्या बोलेंगे इसको? कंग। और फिर क के साथ फिर से क्या लग गया यहाँ पे? अनुनासिक लग गया, चंद्र बिंदु, तो इसको क्या बोलेंगे? का। क्या बोलेंगे? नाक और मुंह दोनों की सहायता से बोलेंगे इसे का। ठीक है, क टीला, और ये है कंगन। तो I hope कि आप सभी को अब अच्छे से स्वर और व्यंजन समझ में आ गए होंगे। तो आज हमने क्या क्या पढ़ा कि जो हमारे मुंह से ध्वनियाँ निकलती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? वर्ण बोलते हैं। जब हम उन्हें लिख देते हैं तो वो क्या बन जाते हैं? वर्ण वर्ण बन जाते हैं। ठीक है, और वर्ण सबसे छोटी इकाई है किसकी? भाषा की। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है और इसके दो प्रकार होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर किसे कहते हैं? जिनके उच्चारण के लिए हमें दूसरे वर्णों की सहायता नहीं लेनी पड़ती, उन्हें क्या बोलते हैं हम? स्वर। और व्यंजन किसे कहते हैं? जिनके उच्चारण के लिए हमें स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, वो हमारे होते हैं व्यंजन। जब हम सही क्रम से वर्णों के समूह को लिख देते हैं या वर्णों को लिख देते हैं तो उसे क्या कहेंगे हम? वर्णमाला कहेंगे। अगर ये हमने आगे पीछे करके कहीं पे भी लिखे हुए हों तो वो वर्णमाला नहीं कहलाएगी। वर्णमाला वो तभी कहलाएगी जब हमने उन्हें सही क्रम से लिखा होगा। ओके एवरीवन, फिर संयुक्त व्यंजन होते हैं चार, अक्ष, त्र, ज्ञ और श्र। और फिर अनुस्वार हमने पढ़ा, अंकी बिंदी को हम अनुस्वार कहते हैं और ये नाक की सहायता से बोला जाता है। फिर अनुनासिक हमने पढ़ा, अनुनासिक किसको कहते हैं? चंद्रबिंदु को, और ये किसकी सहायता से बोला जाता है? नाक और मुंह दोनों की सहायता से बोला जाता है। फिर सभी स्वरों की मात्राएं होती हैं सिर्फ अ को छोड़ के। ठीक है, तो जितना आज हमने अभी पढ़ा है इतना आपको घर पे फिर से अच्छे से पढ़ना है। ओके क्लास, और नेक्स्ट क्लास में हम इसकी कुछ प्रश्न उत्तर अपनी नोटबुक में करेंगे। ओके एवरीवन, अगर आपको कुछ भी समझ में ना आया हो तो आप मुझसे कभी भी पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। Till then bye bye, stay home, stay safe.